स्वागत है आप सभी का Gyapan Academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। सो फाइनली आज का ये वीडियो आप सभी लोगों के लिए काफ़ी इम्पॉर्टेंट और धमाकेदार होने वाला है, क्योंकि आज के इस वीडियो में हम लोग करने वाले हैं urdu grammar का ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन। कितने ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है? मात्र बीस। बीस ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आज के इस वीडियो में हम लोग कंप्लीट करेंगे, ताकि जितना भी urdu grammar के टॉपिक को आप लोगों को पढ़ाया गया है वो सारा रिवीजन हो जाए, आप लोगों के माइंड में फिट हो जाए कि कौन-कौन से टॉपिक से किस किस तरह से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। मैं आप सभी लोगों से बोली थी ना, जब मैं urdu grammar पढ़ा रही थी तो मैं आप सभी लोगों से बोली थी कि urdu grammar सारा कंप्लीट हो जाने के बाद लास्ट में ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन करा दिया जाएगा, ताकि जितना भी urdu grammar के टॉपिक को आप लोग अभी पढ़ रहे हैं, कंटेंट जो आप लोग ले रहे हैं, उसका ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन करेंगे तो प्रैक्टिस हो जाने वाला है और साथ में रिवीजन भी हो जाएगा। और आप लोगों को ये भी पता चल जाएगा कि जो टॉपिक आप लोग पढ़ रहे हैं उस टॉपिक से किस किस तरह से क्वेश्चन आप लोग के एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो अगर आप लोगों ने urdu grammar को नहीं पढ़ा है, urdu grammar के सभी टॉपिक को मैं पढ़ा चुकी हूँ, अगर आप लोगों ने नहीं पढ़ा है तो लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दिया गया है प्लेलिस्ट का, या फिर इसी चैनल के होम पेज पर जाएंगे तो प्लेलिस्ट वाला सेक्शन आप लोगों को दिख जाएगा। प्लेलिस्ट वाले सेक्शन पर क्लिक करेंगे तो वहाँ पर urdu grammar session 2024-25 के नाम से आप लोगों को प्लेलिस्ट दिख जाने वाला है। उस पर क्लिक करेंगे तो वहाँ पर भी आप लोगों को प्रत्येक वीडियो जो urdu grammar में पढ़ाया गया है हर एक टॉपिक का वीडियो आप लोग को वहाँ पर अवेलेबल मिल जाएगा। ठीक है, तो आप लोग हर एक वीडियो को देखकर urdu grammar के सभी टॉपिक को कंप्लीट कर सकते हैं। मैं कहूँगी कि urdu grammar के सभी टॉपिक को कंप्लीट कर लीजिए। urdu grammar का पूरा का पूरा जो है ना निचोड़ जो है ना आपके माइंड में होना चाहिए कि urdu grammar के कौन-कौन से टॉपिक से क्वेश्चन पूछा जाता है। तो मेक श्योर कि आपने, आप लोगों ने urdu qawaid के सभी टॉपिक को कवर कर लिया हो। और उसके बाद से आज का ये वीडियो देखेंगे, सारा का सारा ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन जब आप लोग लगाएंगे ना तो आप लोगों को विश्वास नहीं होगा, हर एक ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का आंसर आप लोग खुद से दे सकेंगे। ठीक है, तो चलिए आप सभी लोगों ने urdu qawaid के लगभग टॉपिक को कवर कर चुका है, urdu qawaid के सभी के सभी टॉपिक को पढ़ाया जा चुका है आप लोगों को आज के इस वीडियो में। अब उसी का निचोड़ निकालते हुए हम लोग urdu qawaid के ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन को कंप्लीट करने वाले हैं। तो बहुत ही ज़्यादा हम लोग, हम भी एक्साइटेड हैं और आप भी एक्साइटेड हो जाइए। और कमेंट बॉक्स में एक बार लिख कर आप लोग बता दीजिए कि yes ma'am we are ready. और जो कुछ भी आप लोगों को समझ में आता है then आप लोग कमेंट बॉक्स में लिख कर बताएं कि यस हमें समझ में आ रहा है। वीडियो को स्टार्टिंग में ही लाइक कर दे, शेयर कर दे। चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि जब भी वीडियो अपलोड हो तो नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। तो चलिए, आप सभी लोग एक्साइटेड हैं, मोटिवेटेड हैं, तो चलिए हम लोग करते हैं urdu grammar के ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन को। Now without any further delay let's go to start.
तो जैसा कि आप लोग देख सकते हैं क्वेश्चंस यहाँ से स्टार्ट हो रहे हैं urdu grammar का। Gyapan Academy के इस प्लेटफॉर्म से कराया जा रहा है हमारे द्वारा, यानी कि Muskaan mam के द्वारा। चलिए देखते हैं, यहाँ पर लिखा हुआ है अहम तरीन मारूजी सवालात।
यानी कि इम्पॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस। सबसे पहला सवाल है कि हाल का जमा क्या होगा। ऑप्शन ए में है हालात, बी में है अहवाल, सी में है हाले और डी में है अहाल। हाल का जमा मोस्ट फेमस क्वेश्चंस है। यहाँ पर देखिए जमा यानी कि प्लूरल बहुवचन बताना है कि हाल का जमा यानी कि बहुवचन क्या होगा। वाहिद जमा, ये जो टॉपिक है ये ऑलरेडी पढ़ाया जा चुका है। वाहिद जमा लफ्ज़ को याद रखने का एकदम ज़बरदस्त ट्रिक मैं आप लोगों को बताई थी। अगर आप लोगों ने वीडियो नहीं देखा है तो मैं कहूँगी कि आप लोग ये वीडियो ज़रूर देखें। जैसे ही आप लोग ट्रिक पहचानेंगे ना, ट्रिक आप लोग को पता चलेगा जो कि मैं आप लोग को बताई हूँ, उसके ज़रिए आप आसानी से वाहिद जमा लफ्ज़ को पहचान सकते हैं, वाहिद जमा लफ्ज़ को याद रख सकते हैं। तो मेक श्योर कि आप लोगों ने ये वाला वीडियो देख रखा हो। अगर नहीं देखे हैं तो लिंक डिस्क्रिप्शन में है, जाइए देखिए वाहिद जमा का ट्रिक, ठीक है। फ़िलहाल यहाँ पर हाल का जमा होता है अहवाल। Option number B is the correct answer. चलिए आगे बढ़ते हैं फटाफट। दूसरा क्वेश्चन है कि शाम क्या है। ऑप्शन ए में है इसमें आला, बी में है इसमें ज़र्फ़, सी में है इसमें फ़ाइल और डी में है हासिल मस्दर। तो शाम देखिए ये वक्त का नाम है ना, वक्त या फिर जगह के नाम को कहा जाता है इसमें ज़र्फ़। आप लोगों को याद होगा, मैं आप लोगों को ऑलरेडी पढ़ाई हूँ। तो देखिए ऑप्शन नंबर बी में लिखा हुआ है इसमें ज़र्फ़। शाम क्या है, इसमें ज़र्फ़ है, क्योंकि ये वक्त का नाम है, ठीक है। वक्त या फिर जगह के नाम को इसमें ज़र्फ़ कहते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। तीसरा प्रश्न है, तीसरा सवाल कि दर्ज ज़ैल में इसमें मारफा कौन है। इसमें मारफा आप लोगों को पता है किसे कहते हैं, प्रॉपर नाउन को कहते हैं। और प्रॉपर नाउन हिंदी में इसको व्यक्तिवाचक संज्ञा, यानी कि किसी भी स्पेशल चीज़ का नाम, कोई भी ख़ास नाम, चाहे वो इंसान का नाम नाम हो, चाहे वो जगह का नाम हो, चाहे वो जानवर का नाम हो, किसी भी चीज़ का ख़ास नाम यानी कि स्पेशल नाम होना चाहिए, उसे कहते हैं हम लोग इसमें मारफा। देखिए ऑप्शन ए में है महल। महल में तो कोई भी महल हो सकता है, यहाँ पर एक स्पेशल महल का नाम नहीं लिया गया है। ऑप्शन बी में है ताजमहल, तो जी हाँ यहाँ पर एक स्पेशल महल का नाम ले लिया गया है ताजमहल, ठीक है। तो ये हो जाएगा इसमें मारफा, यानी कि Taj Mahal is the correct answer, यही है इसमें मारफा। बाकी नदी में तो कोई भी नदी हो सकती है, गंगा नदी, यमुना नदी, सोन नदी, पहाड़ में भी तो कोई भी पहाड़ हो सकता है। यहाँ पर एक ख़ास चीज़ का नाम ले लिया गया है महल में ताजमहल, तो इसी वजह से ये क्या हो जाएगा इसमें मारफा। आगे बढ़ते हैं, चौथा प्रश्न है कि महमूद पटना से वापस आ गया, इसमें महमूद क्या है। ऑप्शन ए में है फ़ाइल, बी में है फ़ेल, सी में है मफूल और डी में है सिफत। सवाल क्या पूछा गया है कि यहाँ पर एक सेंटेंस है कि महमूद पटना से वापस आ गया, इसमें महमूद बताना है कि महमूद क्या है। तो जो काम करता है, काम करने वाले को कहा जाता है फ़ाइल, काम यानी कि क्रिया को कहा जाता है फ़ेल। तो वापस आना, आने को क्या कहेंगे, फेल। और कहाँ से आए, किस पर असर पड़ा है, तो पटना, यानी कि पटना हो गया मफऊल यानी कि ऑब्जेक्ट। और महमूद जो कि काम कर रहा है, काम करने वाले को कहा जाता है फ़ाइल, तो महमूद क्या हो जाएगा, फ़ाइल। कौन से ऑप्शन में दिख रहा है फ़ाइल, तो ऑप्शन नंबर ए में दिख रहा है, धीरे से टिक कीजिए। I hope आप लोगों ने ऑप्शन नंबर ए लगाया होगा, इज़ द करेक्ट आंसर. चलिए आगे बढ़ते हैं। पांचवा प्रश्न है कि मरियम ज़हीन लड़की है, इसमें ज़हीन क्या है बताइए। ये भी मस्ट फेमस क्वेश्चन है। ऑप्शन ए में है फेल, बी में है फ़ाइल, सी में है सिफत और डी में है मौसूफ़। मरियम ज़हीन लड़की है, इसमें ज़हीन बताना है अब कि ज़हीन क्या है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ज़हीन लड़की है, यानी कि मरियम की क्वालिटी बताई जा रही है, विशेषता बताई जा रही है। और जो लफ्ज़ विशेषता बताए, क्वालिटी बताए, उसको हम लोग कहते हैं सिफत यानी कि विशेषण, एडजेक्टिव। तो ऑप्शन नंबर सी में दिख रहा है ना सिफत, इसको धीरे से टिक कर दीजिए। Option number C is the correct answer. बताइए ये हर एक टॉपिक पढ़ाया गया है कि नहीं, इसम मारफा, फेल, फाइल, सिफत, मौसूफ, ठीक है ना, इसमें ज़र्फ़, इसमें ज़र्फ़ ज़मा, इसमें ज़र्फ़ मका, वाहिद जमा, मुतरादिफ लफ्ज़, ठीक है ना, मुतजाद लफ्ज़, ज़िद लफ्ज़, सब कुछ आप लोग को पढ़ाया गया है। अगर आप लोग पढ़ें तो ये हर एक क्वेश्चन का आंसर आप लोग आसानी से दे पा रहे होंगे। एक बार कमेंट बॉक्स में लिखकर बता दीजिएगा कि आप लोग क्वेश्चन का आंसर दे पा रहे हैं कि नहीं। चलिए क्वेश्चन नंबर सिक्स है कि जदीद की ज़िद क्या होगी। ये भी मैं आप लोग को ऑलरेडी बताई हूँ। जदीद का मतलब होता है, जदीद का मतलब क्या होता है, जदीद का मतलब होता है नया और कदीम का मतलब होता है पुराना। तो यहाँ पर जदीद का पूछा है तो आप लोग जदीद का मतलब होता है नया, तो आप देखेंगे कि ऑप्शन नंबर बी में है पुराना दिया है तो ऑप्शन नंबर बी लगा देंगे, लेकिन ऐसा आपकी बेवकूफ़ी कहलाएगी अगर आप लोग ऐसा करेंगे तो। ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना है। जदीद पूछा है तो इसका उल्टा होगा कदीम। ज़िद यानी कि अपोजिट वर्ड क्या होगा, कदीम, यानी कि जदीद का मतलब नया, कदीम का मतलब होता है पुराना, ठीक है। अगर क्वेश्चन पूछता कि नया का ज़िद क्या होगा तब आप लोग लगाते पुराना, लेकिन यहाँ पर जदीद का पूछा है तो आप लोग कदीम लगाएंगे, क्योंकि जदीद कदीम एक दूसरे के ज़िद लफ्ज़ हैं, यानी कि अपोजिट वर्ड हैं, ठीक है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं। सातवां सवाल है कि रुबाई का जमा क्या होगा। ऑप्शन ए में है अरबा, बी में है रुबाइयात, सी में है बाबियात और डी में है रबात। तो इस सवाल का सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर बी रुबाइयात। रुबाई का जमा जो है ना वो रुबाइयात होता है। आगे बढ़ते हैं। आठवां प्रश्न कि मैं नाचता हूँ कौन सा सेगा है। सेगा भी आप लोग को ऑलरेडी पढ़ाया जा चुका है, आप लोग ज़रूर वीडियो को देख लें। सेगा बाई Muskaan mam अगर आप लोग सर्च करते हैं, सेगा by Muskaan ma'am, Muskaan ma'am में ध्यान रहे M U S K double A होना चाहिए, डबल ए Muskaan mam. सेगा बाई Muskaan mam अगर आप लोग सर्च करते हैं urdu grammar में तो फिर आप लोग को वो वीडियो मिल जाएगा जहाँ पर मैं आप लोग को सेगा एकदम पढ़ाई हूँ कि कैसे सेगा को पहचाना जाता है। तो मैं नाचता हूँ, सबसे पहले तो मैं हो जाएगा वाहिद, ठीक है ना, और वाहिद और उसके बाद से खुद की बात हो रही है यानी कि मुतकल्लिम, वाहिद मुतकल्लिम। तो आठ वाह का option number C is the correct answer, वाहिद मुतकल्लिम is the correct answer. यानी कि फर्स्ट पर्सन मैं खुद हूँ और उसके बाद से मैं अकेला हूँ, वाहिद हूँ, ठीक है, मैं नाचता हूँ, तो ये हो जा रहा है वाहिद मुतकल्लिम। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर नाइन है कि हरकत का जमा क्या होगा। ये तो आप लोग जानते ही होंगे, हरकत का जमा होता है हरकत। Option number D is the correct answer. आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न है दसवां की रहमत की ज़िद क्या होगी। ऑप्शन ए में है ज़वाल, बी में है आबाद, सी में है नुकसान और डी में है ज़हमत। देखिए यहाँ पर ज़िद यानी कि अपोजिट वर्ड बताना है। यहाँ पर ज़्यादातर ज़िद से क्वेश्चन या फिर वाहिद जमा से क्वेश्चन या फिर इसमें ज़र्फ़ से क्वेश्चन पूछा गया है, क्योंकि आप लोगों के एग्ज़ाम में भी ज़्यादातर इन्हीं टॉपिक से क्वेश्चन पूछा जाएगा। या तो ज़िद से, मतलब ज़्यादातर ज़िद मुतरादिफ वाहिद जमा लफ्ज़, इसमें ज़र्फ़, इसमें से ज़्यादा क्वेश्चन पूछा जाता है, वाहिद जमा से, ज़िद से, मुतरादिफ लफ्ज़ से, ठीक है ना। इसी वजह से इन इन सभी टॉपिक से मैं ज़्यादा क्वेश्चन रखी हूँ। तो बताइए रहमत की ज़िद क्या होगी, यानी कि अपोजिट वर्ड, तो ज़हमत। Option number D is the correct answer. आगे बढ़ते हैं, ग्यारह नंबर क्वेश्चन है सुकून का ज़िद होगा। ऑप्शन ए में है आबाद, बी में है ख़िज़ां, सी में है हरकत और डी में है पस्त। तो ऑब्वियसली बात है, डायरेक्ट दिख जा रहा है कि सुकून का ज़िद यानी कि अपोजिट वर्ड होगा हरकत। सुकून में है और एक हरकत में, एक दूसरे के अपोजिट है, ठीक है। बारह नंबर है क्वेश्चन कि दर्ज ज़ैल में से मुअन्नस लफ्ज़ बताइए। देखिए मुज़क्कर मुअन्नस भी काफ़ी ये इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इससे भी ढेर सारे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आप लोगों के एग्जाम में पूछे जाते हैं, तो इससे भी मैं क्वेश्चन डाल दी हूँ। देखिए सवाल है कि दर्ज ज़ैल में से मुअन्नस लफ्ज़ की पहचान करनी है, यानी कि कौन सा इन चारों ऑप्शन में है मुअन्नस लफ्ज़ यानी कि स्त्रीलिंग लफ्ज़, उसकी पहचान करना है। ऑप्शन ए में है घबराहट, बी में है मोती, सी में है आफ्ताब और डी में है समंदर। तो ध्यान से सुनिए, मुअन्नस लफ्ज़ पहचाने यानी कि स्त्रीलिंग लफ्ज़। समुंदर तो होगा नहीं, डायरेक्ट कट मारिए। आफ्ताब भी नहीं होगा, मोती भी नहीं होगा, मोती चमकीला होता है, ऐसे थोड़ा ना बोलते हैं मोती चमकीली होती है, मोती चमकीला होता है। तो option number A is the correct answer, घबराहट। आप लोग सुने होंगे, हम लोग कहते हैं मुझे घबराहट हो रही है, हो रहा है नहीं, हो रही है, यानी कि घबराहट ये जो लफ्ज़ है ये स्त्रीलिंग लफ्ज़ है, मुअन्नस लफ्ज़ है। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल है कि दर्ज ज़ैल में मुज़क्कर की पहचान कीजिए। अब यहाँ पर आप लोगों को पुल्लिंग की पहचान करनी है कि कौन सा लफ्ज़ मुज़क्कर है, पुल्लिंग है। ऑप्शन ए में है मेहनत, बी में है गाड़ी, सी में है मोती और डी में है सजावट। तो यहाँ पर आप लोगों को तो डायरेक्ट दिख जा रहा है मेहनत करनी चाहिए, ये तो होगा नहीं क्योंकि मेहनत करनी चाहिए ये एक मुअन्नस लफ्ज़ है, स्त्रीलिंग लफ्ज़ है। गाड़ी चली गई, ठीक है, तो ये भी नहीं होगा। मोती चमकीला है, जी हाँ यही होगा option number C is the correct answer. ये है मुज़क्कर लफ्ज़ यानी कि पुल्लिंग लफ्ज़, मोती चमकीला होता है ना कि होती है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है कि दर्ज ज़ैल में से कौन सा लफ्ज़ मुअन्नस है, यानी कि यहाँ पर भी आप लोगों को मुअन्नस स्त्रीलिंग लफ्ज़ की पहचान करनी है। ऑप्शन ए में है बाज़ार, बी में है गंगा, सी में है रावी और डी में है पटना। तो मुअन्नस लफ्ज़ है गंगा नदी। Option number B is the correct answer. ये क्या है? ये एक मुअन्नस यानी कि स्त्रीलिंग, स्त्रीलिंग लफ्ज़ है। आगे बढ़ते हैं, पंद्रह नंबर सवाल है कि कलम क्या है? ऑप्शन ए में है इसम, बी में है फेल, सी में है फ़ाइल और डी में है सिफत। ये आप लोगों के लिए एकदम आसान लगा, एकदम हलवा, इससे आसान क्वेश्चन तो इस ज़िंदगी में आप लोग नहीं देखे होंगे। ये आप लोगों के लिए एकदम हलवा लगना चाहिए। कलम क्या है बताइए तो। लेकिन इतना आसान क्वेश्चन भी आप लोगों के एग्ज़ाम में पूछा जाता है। सोचिए, आप लोगों के लिए एकदम सबसे आसान क्वेश्चन ये लग रहा होगा, आंख बंद करके भी आप लोग बता सकते हैं, और इतना ही आसान क्वेश्चन आप लोगों से एग्ज़ाम में पूछा भी जाता है। ठीक है, तो कलम जो है ना, आप लोग जानते हैं, ऑब्वियसली बात है, एक इसम है यानी कि नाम है, नाउन है। ठीक है, कलम क्या एक नाम है, और उर्दू में, urdu grammar में नाम को क्या कहते हैं? इस्म कहते हैं। तो कलम is the इस्म, यानी कि एक नाम है, नाउन है, इस्म है, संज्ञा है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन यानी कि सोलहवां क्वेश्चन है कि मिर्ज़ा असदुल्ला ख़ां गालिब में गालिब क्या है? ऑप्शन ए में है मतला, बी में है तखल्लुस, सी में है मक्ता और डी में है रदीफ़। ये भी आसान क्वेश्चन में आप लोगों को बताई थी ना कि शायर हजरात जो अपने शेर व शायरी में, शेर व शायरी की आखिरी लाइन में नाम इस्तेमाल करते हैं, ख़ास नाम इस्तेमाल करते हैं, उसी को हम लोग तखल्लुस कहते हैं। तो मिर्ज़ा असदुल्ला ख़ां गालिब जो है ना, वो अपने शेर व शायरी के लास्ट लाइन में गालिब नाम यूज़ करते हैं, यानी कि इनका जो तखल्लुस है वो है गालिब। तो गालिब क्या है? तखल्लुस। Option number B is the correct answer. आगे बढ़ते हैं, सत्रह नंबर सवाल है कि सलीमा बच्चों को पढ़ा रही है, इसमें बच्चे क्या हैं? ऑप्शन ए में है फ़ेल, बी में है फ़ाइल, सी में है मफूल और डी में है सिफत। ध्यान से सुनिए, काम कौन कर रहा है? सलीमा कह रहे, कर रही है, यानी कि पढ़ाने का काम सलीमा कर रही है। तो सलीमा हो गई फ़ाइल यानी कि सब्जेक्ट। कौन सा काम कर रही है? तो पढ़ाने का काम कर रही है, तो पढ़ाना हो गया क्या? फ़ेल यानी कि वर्ब, क्रिया। और किसको पढ़ा रही है? काम का असर किस पर पड़ रहा है? तो बच्चों पर पड़ रहा है, यानी कि बच्चे सीख रहे हैं, बच्चे पढ़ रहे हैं, तो बच्चे क्या हो जाएंगे? बच्चे हो जाएंगे, जी हाँ, मफऊल यानी कि ऑब्जेक्ट। तो कौन से ऑप्शन में दिख रहा है? Option number C is the correct answer. बच्चे हैं मफूल यानी कि ऑब्जेक्ट, जिन पर काम पर, जिन पर काम का असर पड़ रहा है। अट्ठारह नंबर प्रश्न यानी कि अट्ठारह नंबर सवाल है कि अख्तर ख़त लिखता है, इसमें लिखना क्या है? तो लिखने का काम कौन कर रहा है? अख्तर कर रहा है, तो अख्तर हो जाएगा फ़ाइल। क्या कर रहा है? लिख रहा है, तो लिखना हो जाएगा फ़ेल यानी कि क्रिया। क्या लिख रहा है? तो ख़त लिख रहा है, तो ख़त हो जाएगा मफऊल यानी कि ऑब्जेक्ट। तो यहाँ पर क्वेश्चन क्या पूछा गया है कि लिखना क्या है? तो लिखना, लिखना एक काम है, क्रिया है, जिसको urdu grammar में फ़ेल कहते हैं। तो option number A is the correct answer. देखिए ऑप्शन ए में ही है फ़ेल। उन्नीस नंबर क्वेश्चन है कि कुछ मेहमान यहाँ आने वाले हैं, ज़माना बताइए, यानी कि यहाँ पर टेंस बताना है कि ये जो काम है किस टेंस से जुड़ा हुआ है। ऑप्शन ए में है फ़ेल, बी में है माजी, सी में है हाल और डी में है मुस्तकबिल। कुछ मेहमान यहाँ आने वाले हैं, ये कौन सा टेंस है?
कुछ मेहमान यहाँ आने वाले हैं, यानी कि आने वाले हैं, अभी आए तो नहीं हैं, यानी कि ये जो काम है ये फ्यूचर से जुड़ा हुआ है, अभी मेहमान आए नहीं हैं, आने वाले हैं, यानी कि फ्यूचर में आएंगे, मुस्तकबिल में आएंगे, यानी कि ये काम फ्यूचर में होगा, आ, मेहमान आने वाले हैं, तो ये जुड़ा है मुस्तकबिल यानी कि फ्यूचर से, भविष्य से। तो option number D is the correct answer. उन्नीस का क्या हो जाएगा? डी। जी हाँ, कुछ मेहमान यहाँ आने वाले हैं, यानी कि अभी आए नहीं हैं, आएंगे, यानी कि मुस्तकबिल में, फ्यूचर में ये काम होगा। आगे बढ़ते हैं, बीस नंबर सवाल है कि इब्न मरियम क्या है। लास्ट क्वेश्चन बता दीजिए इसका सही आंसर क्या होगा। इब्न मरियम क्या है? मैं आप लोगों को बताई थी ना कि किसी भी नाम में अगर आप लोगों को इब्न दिखाई दे, अबू दिखाई दे, उम दिखाई दे या फिर बिंत दिखाई दे, तो उसको बिना सोचे समझे क्या टिक कर देना है? जी हाँ, उसको बिना सोचे समझे कुन्नियत टिक कर देना है। ऑप्शन नंबर डी धीरे से टिक कर दीजिए, क्योंकि इसके नाम में क्या है? इब्न लगा है, इब्न मरियम क्या है? एक कुन्नियत है।
तो फाइनली आज के इस वीडियो में हम लोग urdu grammar के मात्र 20 ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन को कंप्लीट किए। इसके अलावा भी इसके नेक्स्ट वीडियो में मैं आप लोगों को urdu grammar के और भी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन को कंप्लीट कराऊंगी। बस आप लोग जुड़े रहें Gyapan Academy के इस प्लेटफॉर्म से। और आज के इस वीडियो में जो कुछ भी समझाया गया है अगर समझ में आए तो जैसा कि मैं आप लोगों को पहले ही बताई कि कमेंट बॉक्स में लिख कर बताना है, और किसी भी तरह का कोई भी डाउट है तो भी कमेंट बॉक्स में लिख कर बताएं। हो सकेगा तो इसके नेक्स्ट वीडियो में मैं उस कन्फ्यूज़न को क्लियर कर दूँ, उस डाउट को हंड्रेड परसेंट आउट कर दूँ, ठीक है ना। तो जो भी बात है आप लोग कमेंट बॉक्स में लिख कर बताएं। वीडियो अच्छा लगा तो शेयर करें, ठीक है, लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें, ठीक है ना। ये सारी चीज़ें आप लोग करें और उसके बाद से आप लोग थोड़ा सा वेट करें, इसके नेक्स्ट वीडियो में हम लोग urdu qawaid की और भी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन को कंप्लीट करेंगे, ठीक है। तो चलिए फिर मिलेंगे हम लोग इसके नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।